नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel arts master पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं psychology यानी कि मनोविज्ञान के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे, ठीक है। 2019 में जब आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था उस पर हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कौन कौन से प्रश्न 2019 के एग्जाम में पूछा गया था, ओके। और दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन खूब पूछ रहे हैं इस बार एग्जाम में, ठीक है, इसलिए आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करके जाइए। और मैं कोशिश करता हूँ कि आपको सारे के सारे जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको मैं करवा दूँ, ठीक है। तो दोस्तों पहला प्रश्न आपसे पूछा गया 2019 में, टाइप ए प्रकार कहाँ चला गया, हम्म, टाइप ए प्रकार के व्यक्तित्व में कौन सी विशेषता पाई जाती है, ठीक है दोस्तों। क्या है पहला प्रश्न, टाइप ए प्रकार के व्यक्तित्व में कौन सी विशेषता पाई जाती है। तो दोस्तों इसका आंसर मेरे अनुसार ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि टाइप ए में जो व्यक्ति होते हैं, ये प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं उसमें क्या होता है, धैर्य की कमी होता है, ठीक है। ओके दोस्तों, क्या होता है, धैर्य की कमी होता है। तो धैर्य की कमी है यानी कि वो बेसब्र है, तो इसलिए बेसब्र तो इसका होगा ही। उसमें उतावलापन होता है, तो उतावलापन है तो यहाँ पे उसको आक्रामकता में ले सकते हैं, ठीक है। और प्रतियोगी भावना होता ही है, तो यानी हम कह सकते हैं इसका ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। उपरोक्त सभी क्या होते हैं, उसकी विशेषता होती है, ठीक है। दूसरा प्रश्न बात करें, प्राकृतिक आपदा का उदाहरण है। तो दोस्तों बाढ़, भूकंप और सूखा सारे के सारे क्या है, प्राकृतिक आपदा है। ऑप्शन नंबर डी इसका भी राइट आंसर होगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। तीसरा प्रश्न आपका है, एम एम पी आई आविष्कारिका किसने विकसित किया, ठीक है दोस्तों। थर्ड प्रश्न क्या है, एम एम पी आई आविष्कारिका किसने विकसित किया। तो दोस्तों यह विकसित किया था हाथवे तथा मैकिनले ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न आपका है, उत्तम स्वास्थ्य हेतु किस भारतीय मनीषी ने अष्टांग मार्ग को प्रतिपादित किया। तो दोस्तों यहाँ पे अष्टांग मार्ग की बात किया है और स्वास्थ्य की बात किया है, तो जाहिर सी बात इसका आंसर पतंजलि होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। पांचवा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, संज्ञानात्मक असंवादिता की उत्पत्ति कब होती है। तो दोस्तों संज्ञानात्मक असंवादिता उत्पत्ति कब होती है, जब व्यक्ति क्या होता है, कष्ट में होता है, उस समय उत्पन्न होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छठा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, मनोविज्ञान परिवर्तन के दो स्तरीय संप्रदाय को किसने प्रस्तुत किया। तो मनोविज्ञान परिवर्तन के दो स्तरीय संप्रदाय को एस एम मोहसिन ने प्रस्तुत किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सातवां प्रश्न आपसे है, निम्नांकित में कौन अपने आत्मनियंत्रण की प्रविधि नहीं है। तो आत्मनियंत्रण की प्रविधि नहीं है कौन सा, उद्दीपक नियंत्रण नहीं है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न दोस्तों क्या कर रहा है, 5 जून को निम्नांकित में से कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो सबको पता होगा 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, इनमें से कौन परामर्श की प्रविधियां नहीं है। तो परामर्श की प्रविधियां दोस्तों इसमें से निर्देशक परामर्श नहीं है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा।
दसवां है, आक्रमण को किसने इस रूप में परिभाषित किया है? आक्रमण से तात्पर्य दूसरों के प्रति किए गए साभिप्राय क्षति से होता है। यह परिभाषा किसने दिया है? दोस्तों यह परिभाषा आपका फ्राइड का है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह प्रश्न क्या कहता है, जब कोई व्यक्ति अपने अहम को किसी कष्टकर इच्छा के ठीक विपरीत इच्छा की प्रेरणा विकसित कर उससे उत्पन्न चिंता से अपने आप को बचाता है उसे कहा जाता है। तो यह क्या कहलाता है दोस्तों, यह पूछ रहा है। तो यह दोस्तों आपका युक्तिकरण कहलाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, बारहवां आपका है, बंडूरा ने सर्प दुर्भीति को दूर करने के लिए किस प्रविधि का उपयोग किया है? तो सर्प दुर्भीति को दूर करने के लिए दोस्तों क्रमबद्ध असंवेदीकरण का उपयोग किया था। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तीसरा सॉरी तेरहवां प्रश्न आपका है, किसने बुद्धि का त्रितत्वीय सिद्धांत प्रतिपादित किया है? तो त्रितत्वीय सिद्धांत आपका स्टर्नबर्ग ने दिया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। स्पीयरमैन ने तो आपका द्वितत्व सिद्धांत दिया है, गार्डनर ने आपका बहुबुद्धि सिद्धांत दिया है। ठीक है, चौदहवां आपका है, किसने व्यक्ति को पूर्ण रूप से कार्यशील व्यक्ति माना है? तो दोस्तों पूर्ण रूप से कार्यशील व्यक्ति आपका किसने माना है? कार्ल रोजर्स ने मांगा है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। पंद्रहवां आपका है, इसमें कौन समानुभूति की विशेषता नहीं है? तो समानुभूति की विशेषता इसमें से सहानुभूति नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न आपका कहता है, मानसिक बीमारी के वर्गीकरण की अत्यंत नवीनतम पद्धति क्या है? तो मानसिक बीमारी के वर्गीकरण की अत्यंत नवीनतम पद्धति आपका डी एम एस एस फोर है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला आपका है सत्रहवां है, आक्रमण का मूल प्रवृत्ति सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? तो आक्रमण का मूल प्रवृत्ति सिद्धांत आपका फ्राइड ने किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अठारहवां है, किस अवस्था में जननेंद्रियों पर फोकस होता है? तो जननेंद्रियों की बात किया है तो जननेंद्रिय अवस्था होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका है, सामूहिक अचेतन का संप्रदाय का प्रतिपादन किसने किया है? तो सामूहिक अचेतन का संप्रदाय का प्रतिपादन आपका युंग ने किया था। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। बीसवां प्रश्न है, उच्चतम संगठित समूह कौन सा है? तो उच्चतम संगठित समूह आपका क्या होता है? देश होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीसवां है, रेवेन प्रोग्रेसिव मैट्रिक किस तरह का बुद्धि परीक्षण है? तो रेवेन प्रोग्रेसिव मैट्रिक आपका अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा।
फिर आपका है शुद्ध वायु कहलाती है, तो शुद्ध वायु दोस्तों क्या होता है शुद्ध वायु में, ठीक है, तो शुद्ध वायु आपका अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन, बीस लगभग इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन, आप zero point zero three percent आपका कार्बन डाइऑक्साइड होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तेईसवां प्रश्न आपका है व्यक्तित्व का कारक विश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादन कौन है? तो व्यक्तित्व के कारक विश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादन कैटल है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा। चौबीसवां आपका है संवेदात्मक अहम किससे संबंधित है? तो संवेदात्मक आत्मा अहम आपका है आत्मसंप्रदाय, आत्मरक्षा और आत्मसम्मान, ये सभी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौबीसवां आपका है एल्बर्ट एलिस ने निम्नांकित में से किस चिकित्सा विधि का प्रतिपादन किया था? तो एल्बर्ट एलिस ने दोस्तों आपका व्यवहार चिकित्सा विधि का किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न छब्बीसवां आपका है एनोरेक्सिया नर्वोसा एक ऐसा विकार है जिसमें रोगी को क्या होता है? रोगी को एनोरेक्सिया नर्वोसा में तो दोस्तों भूख कम लगती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सत्ताईसवां आपका है प्रतिबल के विपरीत अवस्था को क्या कहते हैं? तो दोस्तों प्रतिबल के विपरीत अवस्था को चिंतन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। अगला आपका है अट्ठाईसवां है विश्वविद्यालय एक उदाहरण है। तो दोस्तों विश्वविद्यालय किस तरह का समूह है ये पूछ रहा है आपसे। तो दोस्तों विश्वविद्यालय आपका औपचारिक समूह है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। औपचारिक समूह क्यों है? क्योंकि औपचारिक समूह में क्या होता है, एक तरह का आपका नियमबद्ध तरीके से शिक्षा दी जाती है, और नियमबद्ध तरीके से शिक्षा को क्या है विद्यालय में दिया जाता है, महाविद्यालय में, विश्वविद्यालय स्तर में दिया जाता है, ठीक है। अनौपचारिक समूह में क्या होता है ना कि आपका जो शिक्षा व्यवस्था घर से शुरू हो जाता है, यानी कि परिवार से शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका अनौपचारिक में आता है, परिवार वगैरह आस पड़ोस वगैरह जो शिक्षा ग्रहण करते हो आपका अनौपचारिक में आता है, लेकिन विद्यालय व्यवस्था में जब हम ग्रहण करते हो आपका औपचारिक शिक्षा होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। उनतीसवां आपका है व्यक्तित्व की नैतिक शाखा मानी गई है किसको? तो इदम अहम पराहम। तो दोस्तों ये सारे हो गए व्यक्तित्व की शाखा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। तीसरा प्रश्न आपका है फ्रायड द्वारा प्रतिपादित मनोविश्लेषण विधि के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, सही है, हाँ सत्य है पूछा है। तो क्या है दोस्तों? तो मनोविश्लेषण विकास, सॉरी मनोविश्लेषण व्यक्तित्व का एक सिद्धांत है, बिल्कुल सही बात है, सिद्धांत तो है ही। तीसरा क्या है, मनोविश्लेषण चिकित्सा की एक विधि है, ये भी बात सही है, ठीक है। तो इसके मतलब क्या है, जब दो सही है तो तीसरा भी सही होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी इसका भी राइट आंसर होना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन आपका कूट में दिया नहीं है, इसलिए डी के साथ जाएंगे हम लोग।
इकतीसवां है, इनमें से बुद्धि लब्धि का सही सूत्र कौन सा है? तो दोस्तों बुद्धि लब्धि का सही सूत्र होता है, ठीक है, क्या होता है आपका मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे हंड्रेड, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे हंड्रेड क्या होता है, बुद्धि लब्धि का सूत्र होता है, ठीक है। अगला आपका है बत्तीसवां, समूह ध्रुवीकरण से संप्रदाय का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? तो समूह ध्रुवीकरण संप्रदाय का प्रतिपादन दोस्तों आपका किया था क्रिसमस एमर सेंडर ने, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तैंतीसवां है आपका, किसने बुद्धि को व्यक्ति का सार्वभौमिक क्षमता के रूप में परिभाषित किया है? तो बुद्धि की सॉरी व्यक्ति के स्वाभाविक क्षमता का परिभाषा आपका वेस्लर ने दिया है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चौंतीसवां है, फ्रिज हाइजर सॉरी फ्रिज हाइजर का संतुलन सिद्धांत में पी ओ एक्स मॉडल में ओ प्रतिनिधित्व करता है, किसको करता है दोस्तों? ओ किसको करता है? तो जिस व्यक्ति की मनोवृत्ति का अध्ययन किया है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। वो का यहाँ क्या है, जिस व्यक्ति की मनोवृत्ति का अध्ययन किया गया है उसको कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। पैंतीसवां आपका है, व्यवहार चिकित्सा आधारित होती है किस पे? तो दोस्तों व्यवहार चिकित्सा जो आपका आधारित होता है आपका प्रत्यक्षण के सिद्धांत पर होता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये थे आपके 2019 के प्रश्न, उम्मीद है सारे प्रश्न आपको कर लीजिएगा। दोस्तों अगर कोई प्रश्न गलती मैंने आंसर दिया हो तो आप कमेंट पर जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं, मैं आपका psychology का टीचर नहीं हूँ, ठीक है। मैंने psychology के लिए क्या आपका किताब वगैरह का सहारा लिया है, ठीक है, और नेट का सहारा लिया आंसर खोजने के लिए। तो जहाँ जहाँ जो मुझे आंसर मिला है वो मैं आपको बता चला हूँ, ठीक है। हो सकता है एक दो आंसर मैंने गलत भी बताया होगा, क्योंकि इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि मैं psychology का टीचर नहीं, इसलिए मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देता, ठीक है। बच्चे ने कमेंट किया था, बहुत सारे बच्चे ने सर कराइए, तो मैंने जाके आपका psychology करवाया है, शुरू किया है। हो सकता है एक दो क्वेश्चन मैं आंसर गलत दे दूँ, तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, उसका मैं फिर से क्या करूँगा, किताब में खोजूँगा इसका आंसर, जब मुझे मिलेगा तो आपको बता दूंगा, ठीक है। तो चलते दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में 2018 के प्रश्न में, ठीक है। और जस्ट ही इसके बाद जस्ट अपलोड होगा आपका ये वीडियो, तो तब तक बने रहिए हमारे साथ और वीडियो का अंदर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।